अब मैं बात करूँगा उस 17 वर्षी है लड़की जिसकी मौत है उसकी दोस है और यह वही लड़की है जो उस वक्त उसके साथ मौझूत थी यानि कि साइकल से साथ ही साथ इन लोग का स्कूल में जाना आना था पीटा मैं समझ सकता हूँ बहुत परिशान है इस वक्त आप र रहते बाते करते हुए वो दोनों भाइक सटा के एक दम गए रुपर्टा की जिए साइकर तिर्ची हो गई थी सड़क पे चली गई पीछे से भी कोई लड़का यह था इस वाही दोनों भाइक सटा के ले गए देए ने रुपर्टा क्यों खीचा आई उसमें हम पीचे मगं गड़के नहीं देगे हम दोना बाते करते हुए आ रहे थे वह पीचे से पहले बाइक सटा आई फिर ऑपर्टा कीच्के चल गए भार गण क्यों पहले भी लिड़के कि Anybody इस तरह रों हौर कर चुके थे पीचे पीचे ड़य आते थे क्या कुछ कमेंट्स भी पास करते थे नहीं कुछ बोलते भी थे अप लोगों से नहीं से पर्चे आता थे आप लोग को रोकते थे गाड़ी में बीश्ट में ऐसा होता था कभी नहीं कभी रहस हुई पहली वार हुआ कि उसने दोपटा खीचा इस तरह से पहले से आप लोग जानते से उन लड़कों को आपने फिर क्या कि इस वक्ते घटना हुई दोपटा खीचा और पीछे से आपकी दोस्को चोट लग चुकी थी किया वो कुछ बोली आप से आखरी में नहीं सब उसका मुभान दिये थे खुण निकल रहा था क्योंकि उसकी दोस्त थी साथ में जाती थी आपने कभी सोचा था इस तरह का कुछ हो भी सकता है आप देख से एंगे आँखों में आशू है दोस्त तरह से आप बीती सुना रही हैं आप चाहती किया मेरा अक्री सवाल आप से दूंगा बहुत परिशान उन वड़कों के साथ क्या होना चाहिए लड़कों की भी मौत होनी चाहिए जैसे मेरे बैन का हुआ अपता समझ से आप समझ सकते हैं यह मत आई मुझे कि क्या और भी लड़कें के साथ वही लड़के इस तरह की हरकत करते थे चड़खानी करते परिशान करते कि अपता समझ सकते हैं यह जिस तरह से इनकी आखों में आसू है और यह आप बीती भी बयां साही से नहीं कर पा रही हैं कि केवल एक मांग कि जिस तरह से इनकी बहन इनकी दोस्त के साथ जो खटना हुई ठीक उसी तरीके से जो आरोपी हैं तीन उन तीनों के साथ भी यही परताफ किया जाए।